आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसा टॉप सीक्रेट इंफॉर्मेशन देने वाली हूं कि कहीं पर भी आपको इंटरनेट पर, ऑनलाइन कहीं पर भी आपको ये अवेलेबल नहीं होगा। आज के वीडियो में मैं आपको चार ऐसी टैबलेट्स बताऊंगी जो अगर आप लोगे तो फटाफट से आपकी height increase हो जाएगी। अगर आप आपकी height increase के बारे में बहुत ज़्यादा सीरियस हो और तंग आ गए हो शॉर्ट रहने से और फटाफट से बिना कोई भी मेहनत के, बिना खर्चा किए, बिना पैसे वेस्ट किए आप फटाफट से height increase करना चाहते हो तो ये वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलिए। क्या ऐसा कोई शॉर्टकट तरीका है, क्या ऐसा कोई हैक है कि बिना मेहनत के, बिना कोई खर्चा किए, बिना कोई पैसे खर्च किए हम फटाफट से height increase कर सकते हैं? यस, आज के वीडियो में मैं ऐसे आपको चार टैबलेट्स बताऊंगी, मैं ऐसे आपको चार फास्ट इन height increase की मेडिसिन बताऊंगी जिससे लेने से आपकी height एकदम फटाफट से इंक्रीज हो जाएगी। तो ऐसी कौन सी चमत्कारी दवाई मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए सबसे पहली टैबलेट से शुरुआत करते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं विटामिन ए से। तो विटामिन ए और height का क्या लेना देना है? विटामिन ए आपके बोन ग्रोथ को स्टिमुलेट करता है, इसके साथ साथ विटामिन ए आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है, आपको इन्फेक्शन से बचाता है। अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है, अगर आप बार बार बीमार नहीं पड़ते तो आपकी बॉडी कंप्लीटली हेल्दी होती है और इसकी वजह से आपकी height एकदम फटाफट बढ़ती है। विटामिन ए के नेचुरल सोर्सेस क्या है? अगर हमको विटामिन ए की गोली नहीं लेनी, अगर हमको विटामिन ए की कैप्सूल नहीं लेनी, तो हमने क्या करना चाहिए? विटामिन ए का नेचुरल सोर्स है होल मिल्क, यानी फुल फैट जो बफेलो मिल्क होता है वो काफी रिच होता है विटामिन ए में। पालक काफी रिच होता है विटामिन ए में, बीट रूट, गाजर और चीज विटामिन ए में काफी भरपूर होता है। विटामिन ए का डेली डोसेज कितना होना चाहिए? विटामिन ए का डेली डोसेज 700 यानी 700 एमसीजी यानी कि 700 माइक्रोग्राम्स पर डे या अप्रोक्सीमेटली 3000 यूनिट्स पर डे का होना चाहिए। नेक्स्ट टैबलेट जो आपको लेनी चाहिए अगर आपको height increase फटाफट करनी है वो है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। यस, अभी विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में 12 अलग अलग तरह के विटामिन बी होते हैं, तो हमने कौन सा height के लिए लेना चाहिए? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की पूरी फैमिली में height के लिए कौन से विटामिन बी रिस्पॉन्सिबल है? तो चलिए फटाफट देखते हैं। सबसे पहले आता है विटामिन बी वन यानी कि थायमीन, सेकेंडली है विटामिन बी टू यानी कि राइबोफ्लेविन, नेक्स्ट है विटामिन बी फाइव यानी कि पैंटोथेनिक एसिड, एंड लास्ट है विटामिन बी ट्वेल्व यानी कि कोबालामाइन। अभी ये जो मैंने आपको बताया बी वन, बी टू B five and B twelve, ये जो है ये vitamins which is a part of B complex vitamins, ये रिस्पॉन्सिबल है आपके बॉडी में बोन ग्रोथ को स्टिमुलेट करने के लिए। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि विटामिन बी फाइव यानी कि पैंटोथेनिक एसिड, ये डायरेक्टली आपके ग्रोथ हार्मोन को स्टिमुलेट करता है, आपकी बॉडी में ग्रोथ हार्मोन के प्रोडक्शन को स्टिमुलेट करता है। तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ना सिर्फ आपके बोन ग्रोथ को स्टिमुलेट करते हैं, आपके बोन ग्रोथ को मेंटेन रखते हैं, इसके साथ साथ विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जो मैंने आपको बताया विटामिन स्पेसिफिक बी कॉम्प्लेक्स के फैमिली के विटामिन, तो ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं आपकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन के लिए। तो आप किसी भी तरह के अच्छे डाइट फॉलो करते हो height increase के लिए, प्रॉपर फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, नट्स वगैरह लेते हो, लेकिन अगर आपका डाइजेशन सही नहीं होता, अगर आपके पेट में प्रॉपरली न्यूट्रिएंट्स डाइजेस्ट नहीं होते, विटामिन डी डाइजेस्ट नहीं होता, तो फिर आपको कोई भी फायदा नहीं होता। तो इसीलिए ये जो बी कॉम्प्लेक्स विटामिन जो स्पेसिफिकली मैंने बताए, ये बहुत ही एसेंशियल है आपके बॉडी में प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन के लिए। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि बी कॉम्प्लेक्स के विटामिन्स जो है ये सिर्फ नॉन वेजिटेरियंस के लिए ही नेचुरल रिसोर्सेज है, हम लोग तो वेजिटेरियन है इसलिए हमको कंपलसरी विटामिन बी की गोलियां लेनी पड़ेगी, विटामिन बी के इंजेक्शंस लेने पड़ेंगे। नहीं, ये गलत बात है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स बहुत ही अच्छी मात्रा में सभी तरह के नट्स में अवेलेबल होता है। लीफी ग्रीन वेजिटेबल्स जैसे पालक, मेथी, मशरूम्स में, में अच्छी मात्रा में अवेलेबल होता है। Cauliflower, green peas, sweet potatoes and of course non vegetarian food जैसे कि fish, eggs and whole milk और इवन काउज मिल्क, ये सभी जो सोर्सेज मैंने बताए इस सभी में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स काफी अच्छी मात्रा में अवेलेबल होता है। तो हमने कितना डोज क्या है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का डोज क्या है? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में जो होते हैं एक से बारह तक जो विटामिन होते हैं उसके इंडिविजुअली डेली डोज रिक्वायरमेंट मैंने ऑलरेडी स्क्रीन पर चार्ट डिस्प्ले कर दिया है, तो वो आप एक बार देख लीजिए। उसका पीडीएफ चाहे तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। लेकिन अगर आप ये ऐसे भी इंडिविजुअली अगर आप लेने जाओगे तो बहुत सारे बहुत महंगे भी होते हैं एंड कितनी सारी दवाई आप लोगे, तो इट इज़ ऑलवेज बेटर कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की एक सिंगल कैप्सूल या फिर एक सिंगल टैबलेट आप ले सकते हो या फिर सिरप ले सकते हो। लेकिन दिन में कितनी बार विटामिन बी कॉम्प्लेक्स लेना चाहिए अगर हमको height increase करनी है? देखिए, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की गोली या फिर कैप्सूल आपको दिन में सिर्फ एक ही बार लेनी चाहिए। अगर आपका बी कॉम्प्लेक्स विटामिन कम होता है तो फिर डॉक्टर आपको दिन में दो बार आपको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, लेकिन किसी भी तरह के विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के सप्लीमेंट्स होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ दिन में एक बार लेने होते हैं। अगर आपकी बॉडी में बी ट्वेल्व कम होता है, कम का मतलब क्या, अगर आपके बॉडी में बी ट्वेल्व दो सौ के नीचे होता है तो बी ट्वेल्व की अलग से आपको जरूरत पड़ सकती है। लेकिन अगर आपका बी ट्वेल्व टू हंड्रेड या टू हंड्रेड एंड अबव है तो आपको अलग से बी ट्वेल्व लेने की ज़रूरत नहीं है। height के लिए आप नॉर्मली बी कॉम्प्लेक्स की एक कैप्सूल या फिर बी कॉम्प्लेक्स की एक गोली 24 घंटे में एक बार ले सकते हो। नेक्स्ट टैबलेट जो आपको लेनी चाहिए अगर आपको फटाफट height increase करनी है वो है विटामिन सी के सप्लीमेंट्स। यस, विटामिन सी एक ऐसा विटामिन है जो आपके बॉडी में रीजनरेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है। आपके बॉडी में किसी भी तरह का वेयर एंड टेयर हो जाता है तो उसको रिपेयर करने के लिए विटामिन सी बहुत ही ज्यादा एसेंशियल है। स्पेशली जब हम एक्सरसाइज करते हैं height increase के लिए तो बहुत सारे छोटी छोटी इंजरीज हो जाती है हड्डियों में, जिसकी वजह से अगर आपके बॉडी में रीजनरेशन नहीं होता तो आपको परमानेंट बोन डैमेज हो सकता है, आपको कोई इंजरीज हो सकती है। लेकिन अगर आप प्रॉपरली विटामिन सी लेते हो तो किसी भी तरह की इंजरीज जो है वो कंप्लीटली हील हो जाती है, रीजनरेट हो जाती है। आपके ग्रोथ प्लेट्स पे स्पेशली जो भी इंजरीज होती है वो कंप्लीटली हील हो जाती है अगर आप प्रॉपरली विटामिन सी लेते हो तो। अभी विटामिन सी के नेचुरल सोर्सेज क्या है ये तो आप सभी को पता है। नींबू और सिट्रस फ्रूट्स जो होते हैं ये काफी हेल्दी है विटामिन सी में। अगर आपको विटामिन सी आपकी बॉडी के लिए नेचुरल रिसोर्सेज चाहिए तो सुबह में खाली पेट आप एक नींबू पानी का ग्लास ले सकते हो, या फिर आप वर्कआउट के पहले या वर्कआउट के बाद एक glass non sweet and orange juice भी ले सकते हो। विटामिन सी हमको दिन में कितनी बार लेना चाहिए, कितने टाइम हमको विटामिन सी लेना चाहिए, कितना मिलीग्राम लेना चाहिए। देखिए विटामिन सी जब मैं कहती हूँ तो मैं कहती हूँ एस्कॉर्बिक एसिड। बहुत सारे विटामिन सी के सप्लीमेंट्स होते हैं, उनके ऊपर जो लेबल होता है उसमें आपको पढ़ना है एस्कॉर्बिक एसिड का डोज कितना है। आपका daily requirement of ascorbic acid यानी विटामिन सी का है 150 से लेके 300, 150 से लेके 300 milligrams of ascorbic acid per day का डोज है। ये मेंटेनेंस डोज है, डेली अलाउंस है। लास्ट टैबलेट जो आपको लेनी चाहिए फटाफट height increase के लिए और वो है vitamin D. Yes, vitamin D के सप्लीमेंट्स एक्सट्रीमली एसेंशियल है height increase के लिए। बहुत सारे लोग विटामिन डी और कैल्शियम में कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए विटामिन डी जो है ये कैल्शियम का प्रिकर्सर है। अगर आपकी बॉडी में विटामिन डी कम होता है तो कितना भी आप कैल्शियम लीजिए, कितना भी दूध दही छाछ लीजिए, कितने भी कैल्शियम के सप्लीमेंट्स लीजिए, तो आपके बॉडी में कैल्शियम नहीं बढ़ने वाला है। अगर आपकी बॉडी में प्रॉपर विटामिन डी होता है तो आपकी height एकदम फटाफट से इंक्रीज होती है, बोन ग्रोथ होता है, आपकी ग्रोथ प्लेट भी जल्दी फ्यूज नहीं होते। अगर हमको विटामिन डी के सप्लीमेंट्स नहीं लेने हैं तो हमको क्या खाना चाहिए? तो देखिए मशरूम्स बहुत हेल्दी है विटामिन डी में। सनलाइट, ऑब्वियसली सनलाइट भी बहुत अच्छा सोर्स है विटामिन डी के लिए, लेकिन सनलाइट जब मैं कहती हूँ वो अर्ली मॉर्निंग का जो सनलाइट होता है उसमें आधे घंटे से लेके 45 मिनट्स तक आप अर्ली मॉर्निंग के सनलाइट में टहल सकते हो, जिससे आपको समवॉट विटामिन डी जरूर मिलता है। Vitamin D predominantly non vegetarian food में मिलता है, जैसे कि फिश एंड एग्स में कॉड लिवर ऑयल या फिश लिवर ऑयल दिन में एक बार ले सकते हो। विटामिन डी के बारे में स्पेशली कोविड के बाद विटामिन डी के बारे में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है कि हमको विटामिन डी का कितना डोज लेना चाहिए। विटामिन डी का डेली अलाउंस है 400 से लेके 600 international units per day. Yes, आपने सही सुना, 400 से लेके 600 इंटरनेशनल यूनिट्स पर डे। अगर आपकी बॉडी में डेफिशिएंसी होती है विटामिन डी की तो डॉक्टर आपको इससे ज्यादा वाला डोज प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, लेकिन किसी भी कंडीशन में आपको 4000 इंटरनेशनल यूनिट्स पर डे से ज्यादा आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है, इससे आपकी बॉडी में डैमेज हो सकता है। तो ये थे कुछ ऐसे चार टैबलेट्स जो आपको लेने चाहिए अगर आपको फटाफट से height increase करनी है तो। लेकिन कोई भी height increase की ट्रीटमेंट स्टार्ट करने से पहले एक बात ध्यान रख लीजिए, आपकी ग्रोथ प्लेट्स का एक्सरे जरूर कर लीजिए। अगर आपके ग्रोथ प्लेट्स ओपन है तो डेफिनेटली आपकी height increase होगी, अगर आपके ग्रोथ प्लेट्स कंप्लीटली फ्यूज हो चुके हैं तो आपकी height increase नहीं होगी। इसके साथ साथ आपके हार्मोन्स का भी चेकअप कर लीजिए, थायराइड का चेकअप कर लीजिए, लेडीज में पीसीओडी का चेकअप कर लीजिए, मेल्स में स्पेशली टेस्टोस्टेरोन चेक कर लीजिए। अगर आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन कम होता है तो कितने भी सप्लीमेंट्स आप लीजिए आपकी height नहीं बढ़ने वाली है। अगर हमको और भी फटाफट हमारी height increase करनी है, एकदम फास्ट height increase करनी है तो क्या करना चाहिए? उसके लिए एक बहुत ही आसान तरीका है। आपको तीन चीजें करनी चाहिए। एक प्रॉपर एक्सरसाइज रूटीन आपने फॉलो करना चाहिए, इसके साथ साथ आपको एक proper height increase diet follow करना चाहिए एंड उसके साथ साथ आपने ये सप्लीमेंट्स लेने चाहिए। ये तीनों चीजें अगर आप साथ में करते हो तो आपकी height एकदम फटाफट से इंक्रीज हो जाएगी। तो चलिए आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए stay fit, stay healthy and don't forget to stay awesome. Bye.